हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं क्या ओ मंचिया आजी करें अ ध फसे करें आपको करेंपनी थ Griffin कुपतमे इस उहाँ अ GROW गज भया हुआ करेंगा है इस दो जो आपको में छोझा नहीं मिले ना मेरे पति आपको? नहीं मिले सच्पमाजी लेकिन आपके पति कहीं और बी नहीं मिल रहे हैं ज्योंकि आप लोग ढूंडी नहीं रहे हो आप लोग सब एक और मुद्षपा क्यों शकुकत और आप लोगों को लग रहें कि मैं जूट बोल रहें और उसने मेरे पती काई गए नहीं अगर आप लोगों के मन में हर्ष ने मेरे लिए कोई शक डाल है तो मुझे पूरा यकीन है कि हर्ष का हात अनुराग के गाहे भोने में आ खिर अनुराग में मुझे क्यों का कि मैं उसे डील के बारे में कुछ ना बता हूँ आप लोग हर्ष से पूछताच कीजिए वो जरूर कुछ छुपा रहा है सर कि अंदी बाली बोलो तरह जो पर किसी ने को बाड़ी किसने गोली मड़ी किसने गोली मा दी हर्ष वादां को ठीक थो आए वो हश हश या वाश तो कि आ आखे कोल भाष हश शुड़ाओ मैं तब मैं तो रिको इलाद मत चले गए वोग अंते वो लूग हर्श्वर्दन बिल्कुल ठीक है सब तार के पिछे छुप गया था है वो लेट शेल्स में है इरादा तो मार डालने का ही था अब हर्श्वर्दन को निशाना बना जा रहे है उस पर गुली किलाई या रही जाय सी बात अब उसे रास्ते से कोशिश की जारी तुश्मा जी ना तो आप मोबाइल से को कॉल कर रही है और ना ही लैंड लाइन से बहुत अहत्यात बरत रही है कोई रिस्क नहीं नहीं लेकिन इस गलत वह में मात रहिए कि आप हमारी रादार से बचने करें हम पहले से जानते थे आप हमान जादब को न मैंने नहीं देखा आप इतना आदा कि वह बाइक पर थे और मांक आप आते अपनी गाड़ी के पीछे अपले प्रूपया है कि आपने उन्हें देखा नहीं मैंने जैसी गोलियो के वाज सुनी मैं दौरती दौरती भाहर है ही यहां कर देख तो कोई भी नहीं था था मैं मुझे ऐसा लग रहा है कि अनुराग के किट्नैपिंग के सारा खे एक नाटक है हमें भी डाउट है इस बात क्या तुम्हें लगता है कि अनुराग और हेमन मिले हुए हो सकते हैं कि अनुराग को तुम्हारी बेहन सुनीता के बारे में और के कंद्डा के साथा ऐसा लग रहा था माना अनुराग खंडेलवाल की किड्नैपिंग शायद किसी और जुन पर प परदा डालने की कोशिछ थी हेमन जादव जो हर्षवर्दन का ड्राइवर था और हर्षवर्दन की बहन सुनीता के साथ भागा था उसी हेमन जादव ने सुनीता का मर्डर भी कर दिया था और अब हेमन जादव का केस अनुराग की किड्नैपिंग से जड़ा हुआ लग रहा था लेकिन वो कड़ी थी क्या जो इन दोनों केसिस को जोड रही थी साब इन दोर में मैंने अपने लोगों से जम के फेल्डिंग करवाई तो ये हेमन जादा वहां मिला साब वहां टिक्के बैठा हुआ है काइड का काम करता है और गाड़ी भी चलाता है पड़ावाट निकलोर उठाओ इसे मन देखते हैं इसका क्या कनेक्शन निकलता है सर निपाली तुम सुष्मा को ट्रैक परो उसकी जिन्दगी में कोई ना कोई जरूर है हालांके इस बात के कोई पुकता सुबूत नहीं है कि अनुराग ने खुद अपनी किड्नैपिंग प्लैन की या सब के पीछे सुष्मा का दिमाग और हां आरगेन एगर पुलिस टेशन के इंस्पेक्टर एकदी स्टेटी से मिली अर्श वर्दन की वेहन सुनीता राना की मुर्टर केस की सारी डिटेल्स निक्लो जी साब इस निदी वैदि के पीछे भी मैंने अपने लोग लगा रखे है अगर ये पूरी किड्नैपिंग का खेल खुद अनुराग का रचाय हुआ है तो इसमें जरूर इस निदी का भी कुछ लेना देना हो सकता है सब केशन सबसर जरूरी बार तुम उस औरत को ढूण निकालो जिसने तुम्हें इस किड्नैपिंग की इंफरमेशन दी थी एक बार ये औरत मिल गई न तो बाखे की कड़िया अपने आप जुड़ जाएंगे अचा बताई ये इंफरमेशन क्या है ये नैपिंग होई है प्रॉपर्टी डिलर अनुराग खंडेल वाल की अब ये औरत ये इस खेल के असली ख्राणों का खुलासा करें हर्ष कहीं ऐसा तो नहीं कि अनुराग ने हिमन के साथ मिलकर आपने अटाक करवाया हूँ नहीं मालती मैं नहीं मानता कि अनुराग ऐसा कुछ कर सकता है बलकि मैं तो अनुराग के लिए डर आप हूँ ये पर ऐसा लगता हुसे फसाया जा रहा है और अनुराग, हेमन जैसे इंसान के छासे में आएगा या उसकी मदद लेगा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता मालती यहर शवर्दन मुझे उसकी बहन की केस में सजा दिलवा करी सास लेगा अगर वो ही रास्ते से हट जाए, तो ही मैं चेन की सास ले सकता हूँ और अगर मेरे रास्ते से हड गया, तो फिर आपका रास्ता भी साफ है और यह किड्नेपिंग का नाट्य कब तक करना पड़ेगा? जब तक हर शवर्दन राना हमारी जिन्दगी से चला नहीं जागा या फिर तब तक जब तक सब को यकीन ना हो जाए कि इस गिड्नेपिंग के पीछे वही मास्टर माइंड है इस जब दो जादो जी चल्ट अरे असली चरह देखने है कौन आप लोग फुलेज चल्ट हो वो हर शवर्दन राना ने उल्टा तीर मुझ पे चला दिया और आप लोग उसके बातों में भी आ गए लेकिन एक साब बता दूआ मैं मैं अभी बेल पे बार हूँ हाँ लेकिन इस बार बेल की जरुद पड़ेगी ने क्योंकि हम तेरी आरेस्टिंग दिखाएंगा ही ने हो एंकाउंटर की धंकी लेकिन साब ये तो बता दो मेरा जुर्म क्या है वो तो तो खुद बताएगा कि तेरे जुर्म क्या है तुने किया क्या है बहुत ही ठीट और चला का अदमी ये मजा दो इतनी आसानी से मूनी खुलेगा और मार पीट का भी इस पर कुई असर नहीं है बहुत ही चम्री का है बता निसने उस लड़की सुनीता को क्यों मारा हमने एमन को उजयन से मेरे रेस्यूरी सुनीता को Нहीं मारा है याज हमने जाब फ़ने क्या वह साथ सुनीता कं माइने नहीं मारा आप चाहे जितनी बिजी कोशिचे वो कर लो आभ सब जेगे में यहीं बोलोंगा कि सुनीता का मइडर मैंने और नहीं किया इन रस हावित ए हम अधाः वाल का पार्टनर मुझे नहीं मुझे नहीं मुझे नहीं मुझे नहीं मुझे सुली पर चड़ा दोगे क्या वाल कहा है जेब मेरी निखाय के दूब हमने सुनीता के बॉड़ी उजयन के पास एक जंगल से बरामत कि युकि बॉड़ी इस कदर जलीवी थी किम पूर्ट में प्रूवी निकर पार रहे थे कि बॉड़ी सुनीता राना की इसलिए हमत को बेल मुझे पर ऐसा कि यह ने टेस और स्थी दूत को इस दौसका कोई फायदा नियों कि सुनीता हर्षवरधन की Saki別 कि अधंशन के पिताने चीट को को दिया और सुरी तार्पबालोजी करें मताुद पिता कभी कई किसी को कश पताने पैज जलींगत सिफ की बैनिजी बच्ची की तरह फ्मालद उसे इस वक्त हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है प्ैक्या हेमन जानता था? तुनिता को गोद लिया गया था? पूझे नहीं लगता सा जानती सिर्ख यह कुछ सूनिता सबारे में जानती थी तो ritos किसे बता होगा? हेमन का इस बात को नज जानना हमारे केस को और कमजोर कर देगा हर्श सब्सक्राइब मुझे कुछ नहीं मादू इस हेमन जादब को फासी के सजा होनी चाहिए इसने मेरी बेहन को माड आला है सर उसे सुनीता का ब्रेनवाश किया उसे बैकाया और माड आला सुनीता बहुत ही मासूम थी उसे दुनिया के दाव पेच नहीं पता था लेकिन हेमन जादब बहुत शातिरा या आपको भी घुमा रहा है सर आप एक काम करो साब ये सारा मैटर मुझे अच्छे से समझा एक एक करके इस सारे पॉइंट मेरे सामने रखो फिर मैं सोचता हूँ क्या हुआ होगा कैसे हुआ होगा बीवी होगी नहीं होगी होगी तो किसकी होगी सब निदी वेदे अम्राग का पुराना रिष्टा जो अब तक जारी था अच्छा निदी वेदे और कोई ए अमान जाद है तो ब नेक्स केस में लग जाओ बास हम लोग मिलते हैं कोट में ठीक है बाई पैट पास सुनी तरी पकवास अन्रा खंडिलवाल कहां है मार दिया उसको साम उसी दिन उसी जगे है का रहा है सब हाँ चुप-चाप बैठे रहो अन्रा खंडिलवाल कि लोगे तो ठुपोगे अन्रा को बुलाया था वहाँ साब आपको तो सब कुछ पता है एह मांच जादव जादा बकवास करेगा ना तो तेरे शरीर की एक एक हड़ी तोर दूगा मैं समझा बहुत छे महीन रिमान में था सर में छे महीन अम लब समझते हो कितना एक सो अस्ती दिन आप ही जैसे वर्दी वाले भावे गुमते थे क्या ना में उनका जब्दी स्थेटी कुट्टे की तरह मारते थे सर रोज रात को फिर भी आपके सामने फिट एंड फाइन खड़ा हो तो ये दंकी आना किसी और को देना मुझे नहीं साफ ये देड़ साल में कोट के चक्कर लगा है मेरे पर जितनी भी धारा ही थी ना सब मुझे मालू मैं और एक चीज मैं जानता हूं कि अगर बोड़ी नहीं तो केस नहीं जल माल ले तो बहुत स्मार्ट है थैंक्यू साफ बहुत हमें अब ये बता कि अनुरा की बॉड़ी को साथ क्या कि तो बहुत आ रहा हैं जानता है तो यह जो भी बोलेगा वोट में माने नहीं होगा बोल बिंदा अब लोग इतने प्यार से बात करने हो अना तो मुझे भी को मारा देर उसको काट दिया है एपी बर्डे तू यू तुकड़े कर दिया उसके में जितनी उसकी उमर ती ना उत्यों तुकड़े किया साथ काट दिया उसको सर अब बारा कि अब मकसद क्या था कि अर्शवर्द leggo उसरे और तकली पाहने का या तुम्हारी अन्राग के साथ एक परसनल दशुनी ती यह फिर अन्राग के साथ मिलकर अर्श वर्दन को प्रचने का प्लान थै लिए मौक्वें पर अन को हिमार देया साथ यूह आक बात बोलो आप नो इसे मेरी स्टाइल के चस्में, मेरी स्टाइल की कैप, मुछे भी एकदम मेरी तरह. अच्छा, आप लोग मुछ तर्थ पहुचे कैसे? यह हर शोदर रहाना भोका होगा अप। और अनुरा की पतनी, सुश्मा, इसने तो मुझे पैचाना भी नहीं हो. मुझे नहीं पता यह कौन है. तो एक चीज में आपको बता दूसा, यह अनुराग खंडल वाल, यह आपको मिलने नहीं वाला कमी है. 100% कहता हूँ यह, तजरुबे के साथ. और यह भी कहता हूँ कि भोपाल के किसी भी CCTV कैमेरा में, मैं नहीं मिलूँगा. जन्ते हैं क्यों? क्योंकि यह उन्नीस अगस्ट को हुआ है. और उन्नीस अगस्ट को मैं कहा था? इन दूर में. आप चाहे तो मेरा फोन रेकॉर्ड चेक कर सकते हैं. क्या फिल मैं जहां पर काम कर गा हूँ मेरे बास से पुछ सकते हैं. क्या अगर तुझे इतने हैं तुजर्वा है तो यह बताओ कि अनुरा खंडेलवाल को इन लाप किस ने खिया हूँ. अगर वो मारा गया है, किस ने मारा होगा? अर्शवर्दन राना ने मारा है साथ. अनुरा की पत्नी सुश्मा खंडेलवाल के साथ मिलूँ. अच्छा, अर्शवर्दन ने तुझे पेक्चर में पहचाना, तुझे सामने लेकर आया, अभी तुझे हमेरे वर्स में पिक्चर देखा रहा है, है? उल्टा उसकूबर गेम को मारा है? आपने जो पहले बोला ना सब, वही सही था. मुझे इस पिक्चर में लाया गया है. लाया कौन? हर्शवर्दन राना. क्यों लाया? अभी सोचा है इसके बारे में? चार साल पहले सब कुछ खतम कर दिया मैंना. यह अनुरा खंडेलवाल, उसकी पत्नी सुश्मा खंडेलव इसी की बंदो मेरे कंदे पर रखके चलाई जा रही है साब, अब थोड़ा सोची है. दोनों की भी सारा कम्मुनिकेशन चैट मेसेज़स के थ्रू हो रहे थे, तभी कोई कॉल या समस नहीं, लेकिन उन्नी सॉदस की बाद से चैट मेसेज़स भी बंद है, चैद भाब गई होंगी, कि शिकान जाइस पर भी कसा जा सकता है. और सुष्मा खंडेलवाल की किड्नैपिंग से जुड़े सभी सस्पेक्ट्स, हिमन जाधव, हर्श्वर्दन, राना और सुष्मा खंडेलवाल से कड़ी पूचताच की गई. सब को इंटेरोगेट किया गया ये पता लगाने के लिए कि आखिरकार क्या दाव पेच केला जा रहा था और साथ ही अनुराग खंडेलवाल की खोज भी जारी. अनुराग खंडेलवाल की गाड़ी जो अब तक मिली नहीं थी उसको ट्रेस करने के लिए पूरे मध्य प्रदेश में एक बड़ा सर्च ऑपरेशन किया गया और इस केस का चौथा एंगल निधी वैद्या को भी अंदेखा नहीं किया जा रहा था उसकी भी लगातार जादी रखी गई निधी वैद्या की हर मूवमेंट पर नजर रखी जा रही थी ये पता करने के लिए कि क्या अनुराग की किड्नैपिंग में निधी का इन्वाल्मेंट हो सकता है अनुराग खंडेलवाल का गायब होना एक सोची समझी साधिश थी हर कदम फूख फूख कर रखा गया था और सुनीता राना के मुर्डर से इसका क्या संबन था इसका भी खुलासा होने वाला था रवी पाठक आपका बेटा और इस रवी पाठक की बेटी एक ही क्लास में पढ़ते हैं और मैं आपको बता दूं कि आपने जो चिठी रवी पाठक को लिखी और रवी पाठक में जो चिठी आपको लिखी उनके बारे में हमें सब कुछ बता है अच्छा तो अब आपको के लिए उतावला हो रहा है कि उसे कितने पैसे दिये गया थे यह जूट बोलने के लिए किड्नापिंग वाली सुबा अनुराग उसके गैराज पर गया था ठीक है तो तोड़ी उसे और उगलवा लीजे कि मैं नहीं अपने पती की किड्नापिंग करवाई है रभी पाठ्ट कंफस कर चुका है तो हम उसका बयान लिए उससे लिए उस ने बी और पई इस ने हमारे ख़बरिए को कॉल करके फिरोति के डिलीवरे के डि antibiotic की डिट्रेल से हैं क्या वखवास है आप हेमन जादव जैसे क्रिमिनल की बात मानकर मुझसे सवाल कर रहे हैं कि मेरे और सुष्मा के बीश में कुछ है सुष्मा मेरे बिजनेस पार्टनर की बीवी है बस इस स्यादा कुछ ने एबर टन ने समाथ किलो हर्श बटन तुम्हारे उपर अटेक हुआ और छे में से एक भी गोली तुम्हें चूतक नहीं बाई तो इसका क्या मतलब समझा हूँ तो आप कहना क्या चाहते हैं मैं अपना पको गोली मार लूँ तर कैसी बात कर रहे हैं आप ये हेमन जादव आपको बहका रहा है माहीरेस मामले में बो मेरी बहन को भी बहकाया था उसने और अगर CCTV तस्वीर में मैंने हमन जादव को पैचान भी लिया और आपको बताए कि हमन जादव है तो क्या गलत किया उसे तो भी पैचान सकता हूँ अब पुलिस वा लोगों का मुझे श्टाइल पसंद आया वो थाने में पहले जगदिश साहब और फिर एक लेड़ी ओफिसर यहां भी हो सेम पूछो मैं तुछ से अनुराब खंडेलवाल के बारें पूछने नहीं आई हो हमन वाह मैं मैंडी पंग गया है वो नाम सुन सुन के कुछ और क्या पुछना है दुसरा चल कुछ और पाज करते हैं अब तो मुझे ये वत जब सुनीता के साथ भाग गया था तो फिर उसे मारा क्यों मन भर गया था तो छोड़ देता मन भर गया था सुपारी दी गई थी उसको मारने के लिए किसने थी उसके भाई हर्शवर्दन जाना ने मैंडो आपको तो पुरा क्लामेक्स मालूम है तो फिर काय को इतना इंट्रेस्ट ले रहे हो कहानी जाने में है वहला हेमंद के इंवाल्व था नुराग के मामले में यह मुझे समझ और आप यह चाहते हैं कि मैं यह बात मान लूँ कि मैंने ही अपने बिजनस पार्टनर और अपने दोस्त अनुराग को ट्रैप किया और उसे मरवा डाला जब मैंने ही किया ही नहीं तो मैं क्यों मान लूँ तू यहां कैसी है यही सवाल तो मझे तुछ से पूछना चाहिए कि तू यहां क्या कर ज़िए मैं नुराग को क्यों मरवाओंगा पैसो के लिए वो पैसे जो मेरे कभी होंगे ही नी क्योंकि इन राक जाने के बाद वो सुष्रमा को में वेता है उसमे मेरा क्या फायदा होता आपी तो सब कुछ चेकी हैंने से मेरे क्लाइन से बात किये इस एक बार फिर से बताओ, जो तुमने हमें अभी बताओ, बताओ, कैसे तम दोनों ने ये सारी प्लाइनिंग की, और फिर आपने इस प्लाइनिंग में, कैसे रफीक मकानिक को शामिल की, आपने मुझे यहां पांच घंटे से बेठा रखे, और आप कुछ भी बोल रहे हैं, मैं आपनी फैमिली है, आपके शक के चक्कर में इसका घर बरबाद हो जाएगा, रवी और मैं दोस्त है, हाँ हम चैट मेसिजिस पर बाते करते थे, बस उतना ही था, फिर मेसिजिंग बनकर की चिट्टी भेजी, क्योंकि मुझे पता था कि आपके लोग हमें ट्रैक कर रहे हों मिला कुछ, मिला, नहीं ना, और रही बात उस उरत की जिसने फोन करके खबरी को खबर दी, तो एक आखरी बार बोल रही हूँ, वो मैं नहीं थी, और ना मैं जानती हूँ कि वो कौन थी हाँ आरेश, कुछ मिला क्या है, हाँ सर, म्यूनिस्बल कॉर्पोरेशन की पार्किंग में खड़ी मिली हमें यह गाली, कहां मिली, वोपाल में है, हाँ सर, सर आपने मुझे गाली का कलर ब्लैक बताया था, लेकिन यह गाली यहाँ सफेद रंग में रंगी हुए, इसलिए ह किसी CCD फुटेज में यह गाली नहीं मिली है, तर गाली के नमबर पे बदल देगा है, लेकिन चैसिस नमबर वही है, मुझे पूरा यकीन है, यह गाली अनुराग खंडेल वाल की ही है, नरेश, गाली को तुरंत कस्टेडी में ले लो, को किसा है, अनुराग की गाली बराम अनुराग की गाली मिल चुकी थी, और अब इस गाली के जरीए, अनुराग के ड्नापिंग केस से जुड़ी एक एहम कड़ी सामने आने वाली थी, हाला कि गाली की बहुभी सफाई की गई थी, लेकिन कुछ अफशेश गाली में रहे गए थी, जो साजश और साजश करने व आले थी, और ये पता चलने वाला था कि उस गाड़ी में अनुराग के अलावा एक औरत भी थी, जलेश, विछली सीट पर कुछ मेल है, किसी परफ्यूम ये तर, लोगए एक बार, हाल सर, कुछ भू है, तो रंद फ्रेंसी को बलाओ, साब, ये हमन जाता हुए एक अलगी कहानी सुना रहा है, सुनीता नाना की मुर्डर की, बल्यान मैंने दिया था साब, लेकिन किसने सुना नहीं, वे टाइम बेस्ट मत कर, दिमाग पेर ऐसे खराब है, और खराब मत कर, भुगा ही कर दूँगा तेरी, सूचिए साब, एक आदमी नहीं कीते है किसी को नहीं फसाया, कहले सुनीता नहीं कीती है, मेरी तो कभी हिममती नहीं होती जो अख्ות पता था, जो पर्रक उसके और मेरे बीच में है, वो कभी नहीं मिट सकता, लेकिन जैसे सुनिता अपने आपको नहीं रोग पाया, टिक वैसे ही मैं भी अपने आपको रोग नहीं पाया, हमारे बिच कब प्यार एक अलग मोर पर चला गया, हमें खुद पता नहीं चला, यार करते हैं कभी ऐसा ख्याल नहीं आया कि हमारा खीमन को ना आज ही नौकरी से निकाल दो, और तुम्हारा आज से कॉलिग जाना बन, पढ़ाई छोड़ की काफी सारी चीजों पर ध्यान है ना तुम्हारा? अभी वो अच्छा इंसान है, और ऐसे कैसे आपकात के वारे बात करें बहिया, मुझे आपकात से कोई फड़क सुनिता को मेरे दिल से नहीं निकाल पढ़ा है, और ना ही मैं सुनिता को, हमने सोचा हम भाग के उज्यन चले जाएंगी, यह सच है कि हमने भागने का प्लान बनाया था, लेकिन सर अम भागे नहीं था, तब फर सच है कि ने भिझे को कहा उ मारा? मैंने सुनीदा को नहीं मारा साथ मैं उससे प्यार करता था हम लोग साथ में भागने वाले थे मैं उसके इंतजार करता रहा बहुत देर तक जहां मुझे मिलने का तही किया था उसकी आने के समय होने के कई घंटे बात तक मैं वहीं कडा रहा सुनीदा वहां आई नहीं साफ और मुझे शक हुआ कि उसके साथ कुछ गलत नहुआ तो साफ मैं डर गया इसलिए मैं उज्जेन भागया साफ मझे तेरी इस कानी पर यकीन नहीं हो रहा कानी नहीं यही सच है आपको इंस्पितर जबदीश ने सुनीता का लेटर दिखाया होगा जो उसने उसके घर पर लिख कर छोड़ा था तो याद कीजिए उसमें क्या लिखा था भाईया भावी हो सेके तो मुझे माफ कर दीजेगा मैं और हेमन्त यहां से जा रहा है मैं आप लोग जैसे तक्यान उसी कहलातों की नहीं हूँ मैं और हेमन्त शादी करके अपनी दुनिया कहीं दूर बसा लेंगे उमीद है आप हमारी जिंदगी में दखर नहीं देंगे सुनीता हम यह चिट्टी अरश्वदन के खर से मेले हेंडराइटिंग को भी मैच करवाया है जो सुनीता के हेंडराइटिंग से मैच हुई हां पड़ा था तो क्या उस चुट्टी में ऐसा लिखा था कि वो उज्जयन मेरे साथ भागने वाली है नहीं ऐसा तो कहीं नहीं लिखा था यहीं तो बात है ना सर ठीक दो दिन के बाद मुझे उज्जयन में पकड़ा गया ना सुनीता ने चुट्टी में ऐसा लिखा था ना मैं किसी को पता कर गया था फिर उन्हें के से मालूम कि मैं उज्जयन में मिलूंगा साब यही बात मैंने जंदी सेटी को गही थी एमन तुफए से जैन्सबंड बने की कोशिश कर और दिमाखरा मत कर हर्श्वदिन राना नहीं अपनी बहन को मार राला है साब इसके पहले की सुनीता निकल पाती मारी की बेचाथ यही सचे साब आप जो यहां अनुराग खंडेलवाल की केस में धूंद रहे हैं उसके तैय में भी आपको हर्श्वदिन राना ही मिले आपको लगता साब मैं शातिर हूँ लेकिन हम सब से कहीं जादा शातिर यह हर्श्वदिन राना है क्योंकि उसे पता था कि सुनीता की बोड़ी पुक्ता तोर पर क्लेम नहीं की जा सकती क्योंकि सुनीता उसकी सगी बेंग थी नहीं जो बोड़ी मिली वो सुनीता की थी नहीं और यह अनुराग खंडेलवाल की बोड़ी भी आपको नहीं मिले ये हर्श्वार्दिन राणा आराम से गायब करवात है ये सेमा इंजादव का कोई वरोसा नहीं किस बार सच बोल ला हर बार जब भी पूछते हैं कोई नहीं काहने सुना देता है युव बोलता है कभी गो बोलता है लेकि जूर बोल रहा है इसकी भीटो कर गयारानि ने सार क्या पदा सच बोल रहा हो हम इतने अन्दे गलियों में दाड़े हैं एक और से हर्ष्वार्दा ते इसको तोड़ते हैं । देखते हें ये क्या कहानी स क्योई को फटा तो चैस मे और आपका अंदाज़ा बिल्कुल सही था उस गाड़ी में कोई एक औरत भी थी ऐसा क्या मिला है गाड़ी में दिवाकर? एक कान की बाली मिली है और आई थिंक इसका एक पेर अभी भी उस औरत के पास होगा सर ये ये रिंग सुश्मा कभी हो सकता है जो कभी गाड़ी में गिर गया हो सर लेकिन ये निर्धी का भी हो सकता है शाहिद कभी अनराक की गाड़ी में गई हो और उसका एरिंग गिर गया हो और जबादे ये रिंग हमारे लिए कौछ और दो पटा गug ये रिंग आखिर है किसका किशन खबरी से कहो कि इस एरिंग की तस्वीर अपने पूरे नेटवर्क में बाढ़ते और पता करें के एरिंग खरिदा कहां से गया यह मेरा नहीं है यह मेरा नहीं है लेकिन आप यह क्यों पूछ रही है अनुराग की किड्नैपिंग को दो हफ़ते से ज़ादा हो चुके थे लेकिन अनुराग की अब तक कोई ख़बर नहीं आई अनुराग से जुड़े सभी लोगों में अबदासी चा रही थी लेकिन उसके गायब होने के पीछे का सच अब तक एक रहसे ही बना हुआ अच्छा सुनो अनुराग खंडलवाल आता ही होगा तुम्रों तैयार हो जो यह ले यह नंबर आज इसको मुलाने का है मैं बस फोन कर और बोल के अनुरा खंडलवाल का किड्नैपी होगा कल सुबर साढ़े साथ बजे माता की चौकी भोजपूर पर फिरोती डेलिवर होने वाले अब इसाले का फसा रहा है मुझे मेर से नहीं हो गई सब और सवाल जबाब करेगा तो मैं क्या बोलूंगी तु बस फोन कर आज रात के तुझे दो जार रुपए दुआ में खाली दुझे एंफॉर्मेशन पोचाने का इस नंबर पर कोई ज्यादा सवाल जबाब करे ना तो तु अपनी बात बोल और फोन कार्ट क्या मुश्किल है इसमें दविंदर ये ले काम कर गाड़ी ले जा थोड़ा घुमा फिरा फिर छोड़ा किसे पार्टिंग में पर कब तक घुमा हुआ हुआ जाता ले एक दू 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 नहीं है हश या पुलिस ने तुम्हें बता है कि उन्हें अनुराग की गाड़ी से को यारिंग मिलिया नहीं तो इन्फॉर्मर को फिराओधी के रकम की डिलिवरी के ख़गर किसने दियो लिए शायद भई जिसने कहानी बनाई या नुराग ने डील वाली बात मुझे पताने से मना थिया हर वो अपराधी जो अपराध की कहानी बुनता है अकसर उससे एक चूक हो जाती है वो ये भूल जाता है कि कोई भी जुर्म की कहानी सफल कहानी नहीं होते कार में येरिंग का मिलना उस क्रिप का हिस्सा था ही नहीं और वही येरिंग इस केस को क्राक करने में मददगार साबित है पूरे शायर के हर छोटे बड़े जूनरी शॉप की इंटेंट सर्च के बाद एक बहुत ही जरूरी बात सामने आई जो इस केस में एक मेजर ब्रेक्थ्रू साबित हुआ हाँ, बिल्कुल यही वाला था उस लेडिस के पास ऐसा ही एक दूसरा भी था उसने कहा था उसका एक हो गया है तो बिल्कुल ऐसा ही दूसरा बना दो बिल्कुल ऐसा ही चाहिए, डिट्टो साब ये लो खोद लाया आपके खेल की मिसिंग खिलाडी बिल्कुल ऐसे ही चाहिए डिट्टो ये मेरा फेवरेट एरिंग था साब इस लेडिस का नाम कंचन है साब ये धन्दा करती है लाल बत्ती पे बारा बटा थाइस में रहती है और वहीं से कोठा चलाती है साब उठा इस कंचन को देखते हैं क्या कहानी इस कंचन थी अरे साब ये का मिला आपको ये थो मेरा फेवरेट एरिंग है कुछ दिन पहले ही खो गया था क्या बाते साब ये ना कंप्लेंट के ये आपने दूढ निकाला इस गाड़ी के अंदर से मिला गाड़ी के पिछले हिस्से में कहीं दबा हुआ था इस आदमी की गाड़ी है इससे जानती हो ये कौन है मैं नहीं जानती है अनुराख खंडेलवाल क्या हो तुमारे चहरे का रंग ही उड़ गया बस फोन कर और बोल के अनुराख खंडेलवाल का केड़नेप हुआ अनुराख खंडेलवाल उनमें सरगस्त को केड़नेप हुआ था पंदरा दिन हो गए अभी तब कुछ आता पता नहीं कि कहा है और तुमारे शकल से साफ पता चलता है कि तुम्हें इसके बारे में ज़रूर कुछ ना कुछ मालूम है अगे साली दो फीट के जगा में चालो हो जाता है ना तू रोम जाने का भी वेट ने किया अब निकलते हैं से पहले हवलडार आ जाए तेरा तो पता नहीं मुझसे दुमली वसुली गरेगा वो सब आप ये जो आदमी बोल रहे हैं ना जिसकी गाड़ी में मेरा एरिंग मिला अन्रांख अन्डेल वाग सब मैं इसे नहीं जानती तो किसको जानती है जल्दी बता वरना किन्नापिंग गाड़ी चोड़ी और मुर्डर का केस तूछ पर लगा दूँगी नहीं नहीं मैंडम मैं कुछ नहीं जानती अब देविंदर को पुछो वो ही मेरे पास आया था और उसने मुझे बोला था कि मैं फून कॉल करूँ और बोलू कि इस हाद में का किन्नाप हुआ है और फिरोती के पैसे ना दिये जाने वाले है और मैंडम ये गाड़ी भी देविंदर ही लाया था वोस्दिन गाड़ी में ही चालू हो गया था तो ये रिंगी तभी गिर गया होगा ये रिंग के जरीए पुलिस कंचन तक पहुँची और कंचन के जरीए देवेंदर कुमार नाम की हिस्ट्री शीटर तक और इस हिस्ट्री शीटर देवेंदर कुमार के जरीए उसके जोडीदार हिस्ट्री शीटर जितेंदर राचपूत तक और इन दोनों हिस्ट्री शीटर्स के जरिये ही पुलिस इन के आका बाला पाटीदार तक पहुंचे एक एक करके सारी कडियां चुड़ी और सब के सब उठा लिये गए देवेंदर बाला जितेंदर तुम तीनों मिलके आपस में डिसाइड कर लो कि पहले थोड़ी धुलाई करें या सीधा बोलोगे क्योंकि बोलना तो ही साब मैंने बस सेटिंग किया साब दो महिने से इन दोनों को भी साथ में लिया खाली धमकाने के लिए सेटिंग वर्जी जमीन की सेटिंग हा सूँ अनराग सेट को जहासे में लेने का प्लानिंग किया हम लोगों ने उसको बताया कि यह जमीन है इतना दाम है इतना बढ़ेगा बड़े बड़े प्लान बताया बोला इधर से बाइपास जाएगा बगर बगर तो मतलब कोई जमीन थी नहीं इस कानी में किडनेपिंग आ की इसलिए की और तुम लोगों की सेटिंग का मास्टरमेंट कोन है किडनेपिंग तो किया ही नी साब किडनेपिंग तो किया ही नी तो सब प्लान चेंज हो गया सेटिंग करके किडनेपिंग का ही प्लान थी लास्ट मिनिट में चेंज हो गया और अन्दस् तुर्ण आज किया रहे हैं? सब हमने दे मटरने किया मैंने नी किया है सब तब किसने किया? किसने किया? अश्ष, लाडी चुपाते से बला नुरा गाए क्या हमाल? अब ब्लांट कंसल के? ने ने चंसल निगवा वास थोड़ा चेंज हुआ है अब उनके टैपनी करेंगे सिर्दा माँ डालें अब रहे है सब हाँ? चुप-चप बैठे रहो अन्रा खंडिलवा पिलोगे तो ठुकोगे अर्च, तु यहाँ क्या कर रहा है? यह सवाल तो मुझे तुछ से पूछना चाहिए ना पार्टनर्शिप तोड़के अपने पार्टनर को धोका देगे तुदी डील करने निकल पड़ा यह डील हमारी जिंदेगी बतल देगी तुम देख लेना बस यह बात तुम अश्वादन को मत बता इस डील के बारे में तुझे शुष्वा ने बता है यह डील तो तुरे लिख दाना थी दरहासल कोई डील थी ही ने लेकिन मुझे लगा मनने से पहले तुझे बात पता होनी चाहिए नहीं तो चैन से मर तो जाएगा लेकिन मैं चैन से जी नहीं पाऊँगा वाला इसकी गाड़ी का हुलिया चैंच कर दे और किसी बार की में छोड़ दे लेकिन द्यान रहे किसी नाजर ना पड़े अनुराग घंडेलवाल का डेड़ बाड़ी हर्षवर्दन से अपने साथ ले गया हर्षवर्दन अनुराग की बाड़ी कहां लेकर गया सारा नुरा अनुरा अनुरा आख को पता चला क्या आप लोगे अरजिल जी प्लाया ये ज़ित वोच्पूर, वोच्पूर वाला बड़ा कई? को वोच्पूर? उस पेटी में कमीने तूने इसके टुकड़े टुकड़े कर दी और हमारे साथ दौपेच खालते रहा हमारे सामने अनुराग की फिकर करने का जुठा नाटक करते रहा क्या हुआ साथ छुटी हो गई मेरी आज़द हो गया मैं हाए मन तुम जा सकते हो ज़क्तर अनुराग खंडेलवाल की बॉड़ी मिल गई हाँ मिल गई और टुकड़ों में मिली है जैसा कि तुमने कहा था इस सब के पीछे हर्शवर्दनी है वसवक्त हमने तुमारी बात नहीं माने नहीं तो ये केस बहुत पहली सौल्व हो जाता तुमने किये ना टुक्रे मैं मुझे दोका देगा था इसा दोका युह मेरे विना फान सुन दाश करना चाथा नो मुझे भिना बताए वहुमरे ली खत्रा बनता जा रहा था ठत्रा बन रहा था सिर्फ यसलिए कि के उन्वराग खुद का काम शरू कना चाहता, जिए इलजाम रगाया आज़ी मजरीम करा दिया और आजी सजामी सना दिया तम गलत नहीं हों एमक सुराइमाím आरशनीता नोज रॉनीता तुम यून भी सऊही थे सुनीता तुम्हारे साथ भागने के लिए कभी घर से निकल लिनी पाई थे नेतार को फार्श वर्दन नहीं मारो तुमने तो सोचा होगा अज रात घरी नहीं होगा मालती कि माम्मी बापा गया रूंग जाओंगा और तुमने भागने का प्लान मना लिया वह बहुत होशारी से सही समय का इंतिजार किया तुम प्लीज मुझे हमन के साथ जाने दो मैं इसके बाद से अबने शकल तक नहीं रिखाऊंगी बिया और अगर आज मैंने तुम्हें रोग भी लिया तो क्या गैरेंटी तुम पिर सबागनी की कोशिश नहीं करो प्लीज मुझे जाने दो एमत मेरा इंतिजार कर अबिया तुम्हें प्लीज मुझे जाने दो तो कोडी के ड्राइवर के लिए मैं तुम्हें मेरे आज के सम्मान के साथ खेले नहीं दो थैंक्यू सुनीता थैंक्यू तुम्हें अपने भाई को बचा लिया अजया बच यह रोख यह रोग यह रोग यह कोटम साला समझता गया अपने आप हाँ और उकाद गया उसकी पंदरा परसंट चाहिए साली को पंदरा परसंट पंदरा तुक्डे कर दूँगा कुट्तों को डाल दूँगो न उसके इंगर पिया कर यह चड़ जाती है तुझे वैक की बधेकि बाते करताई चल क्या है गजिए लगळिए न क्लिकन कि बात करते हैं वेहन सुनीतर नहीं भी ऐसे किया थे अरे मेरे प्रीट फीछे खंजर फोका था उसने अरे लाटली बहन थी मैंने क्या किया क्या मैं उसके छोटे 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 चोटे तुकडे कर दिये काट जाला था उसका मैंने गौतम को भी काट दा लूगा अमज रहा है नसूँ है अधर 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 तुने सच्व अपनी बैंड को माठा अरे तु नशे में ज़रूर था लेकिन कई बार लोगों की सच्चा ही बाहर आजाती है नशे में अरे यार कल रात में कुछ बो बूल जा नशे में था तू भी जानता है अरे मर्डर तू ने किया अपनी बहन का और बिल फाड़ दिया उसकरीब ड्राइबर पर तेरा ड्राइबर है मन्त सुनीता के मर्डर के समें अंदर है वो अनुराग अब तूस दो ठकी के डैवर के लिए मेरी क्वेशनिंग करेग तेरी बहन के माउख पे तेरे साथ आसुबाया था तुझे तूटते हुए देखा था चूटता सा नाटक था सा नशे में था कुछ बलबला गया सीलिस नी क्यों ले रहा है बूल जा इस बात को किया इसे क्या देख रहा है बोला ना अब क्या ब्लैक्मिल करेगा क्या बोल हर्षवर्दम सुनिधा की बाडी कहा है इस बोलेगा बलाट खोल सक्यात कड़ी पाँ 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 पीछे पाँ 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 इंसान के दिमाग की शमता बहुत ज्यादा है पर यह जितना अच्छा कर सकता है उतना ही बुरा भी कर सकता है लेकिन बुरी प्रवृत्ति वाले कई बार समझ के परे होते हैं सुश्मा खंडेलवाल को इस बात की भनद भी नहीं थी कि उसका पती अनुराग अपने पाटनर हर्षवर्दन से अलग होने की सोच रहा था अनुराग जिसे डील समझ रहा था दरसल वो उसके लिए बिचाया गया एक जाल था हर्षवर्दन की पत्नी और हर वो इंसान जो हर्षवर्दन को जानता था उन्हें उसके अंदर छुपे उस हैवान का पता ही नहीं था एक मातर इंसान जो हर्शवर्धन के अंदर के इस हैवान को पहचानता था वो हर्शवर्धन द्वारा ही की गई एक निर्मम हत्या के इल्जाम में दोशी बना हुआ था हर्शवर्धन राना पर अपनी बेहन सुनीता राना के मरडर का चार्ज लगाया गया जो उसने चार साल पहले किया था और उसे अपने पार्टनर अनुराग खंडेलवाल के मरडर के लिए भी बुक किया गया जो चंद रोज पहले किया गया था इंसान का मन चंचल होता है उसमें उथर पुदल होती रहती हमारे सोच विचार हमारे इंटेंशन्स सब हमारी चाहत के हिसाब से होते अपराद करने की चाह उसकी भावना भी हमारे दिमाग में ही पनपती है और हर अपराद ही को उस अपराद के विचार पर कदम उठाने की सजा भुगतनी ही पड़ती है फिर चाहे आप राध जो भी हो जैसा भी हो लेकिन इंसानियत क्या है? इंसानियत है बुरे और आपराधिक विचारों को दबा कर अच्छे विचारों को आगे लाना और उस पर अमल करना अब मैं आनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ कल रात 11 वजए आप से फिर मुलाकात होगी एक और नए केस के साथ और याद रखें, क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क है सतर्क रहें, सुरक्षित रहें जै झाल